नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, प्रश्नों को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारे कुछ पेड कोर्स भी अवेलेबल हैं। आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर पेड कोर्स की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आप हमारे TELEGRAM चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। देखते हैं आज का पहला प्रश्न। hindi sahitya में आधुनिक काल का नाम सर्वप्रथम किसके द्वारा दिया गया? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नगेंद्र या रामकुमार वर्मा। इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन ए रामचंद्र शुक्ल द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतेंदु ने काव्य रचनाएं किस शैलीगत में लिखी हैं? पैरोडी, स्यापा, गाली लावनी या सभी? इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन डी सभी। भारतेंदु की काव्य रचनाएं तीनों शैलियों में मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रीधर पाठक द्वारा खड़ी बोली में रचित प्रथम रचना कौन सी है? वनाष्टक, देहरादून, गुणवंत हेमंत या जगत सचाई सार। इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन सी गुणवंत हेमंत। यह श्रीधर पाठक द्वारा रचित खड़ी बोली में प्रथम रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रिय प्रवास रचना का सर्वप्रथम नाम क्या था? बकरी बिलाप, ब्रजांगना बिलाप, कश्मीर सुषमा या ग्राम गीत। इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन बी ब्रजांगना बिलाप। प्रिय प्रवास रचना का सर्वप्रथम नाम ब्रजांगना बिलाप था। प्रिय प्रवास जो रचना है वह हरिऔध जी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कवि ने अपने आप को कौटुंबिक कवि माना है? मैथिली शरण गुप्त, भारतेंदु हरिश्चंद्र, आचार्य शुक्ल या कवि भूषण। इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन ए मैथिली शरण गुप्त ने। मैथिली शरण गुप्त ने अपने आप को कौटुंबिक कवि माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्र कवि की उपाधि किसने दी? सरदार पटेल ने, लाला लाजपत राय ने, जवाहरलाल नेहरू ने या महात्मा गांधी ने? इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन डी महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी जी ने ही मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्रकवि की उपाधि दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे द्विवेदी युग में हर गीत का छंद का बादशाह कहा जाता है? मैथिली शरण गुप्त, हजारी प्रसाद द्विवेदी, कवि भूषण या इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन ए मैथिली शरण गुप्त को। नेक्स्ट क्वेश्चन, रसखान, घनानंद, बोधा किस काल के कवि हैं? रीतिबद्ध, रीतमुक्त, रीतिसिद्ध या इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन बी रीतमुक्त। रसखान, घनानंद, बोधा रीतमुक्त काल के कवि हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, केशवदास, सेनापति, भिखारी दास व पद्माकर किस काल के कवि हैं? रीतिबद्ध, रीतिमुक्त, रीतिसिद्ध या इनमें से कोई नहीं? इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन ए रीतिबद्ध। केशवदास, सेनापति, भिखारीदास व पद्माकर रीतिबद्ध काल के कवि हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी कृत नरोत्तम दास की नहीं है? सुदामा चरित, ध्रुवचरित, प्रेम वाटिका या विचारमाला? इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन सी प्रेम वाटिका। बाकी ये तीनों रचनाएं नरोत्तम दास की है। प्रेम वाटिका जो रचना है वह रसखान जी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सवैया छंद में कृष्ण लीला का गान करने वाले प्रथम कवि कौन थे? कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास या रसखान? इसका जो सही आंसर होगा वह option D Raskhan. Next question, कौन सी रचना मीराबाई की नहीं है? गीत गोविंद की टीका, अष्टयाम, राग सोरठा, राग गोविंद। इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन बी अष्टयाम। यह मीराबाई की रचना नहीं है अष्टयाम, बाकी ये तीनों रचनाएं मीराबाई की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मीरा ने कृष्ण की उपासना किस रूप में की है? प्रियतम या पति के रूप में, सखा के रूप में, शिष्या के रूप में या इनमें से कोई नहीं? इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन ए प्रियतम या पति के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, वात्सल्य रस का सम्राट किसे माना जाता है? सूरदास को, मीराबाई को, तुलसीदास को या रसखान को? इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन ए सूरदास को। वात्सल्य रस का सम्राट सूरदास को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, hindi sahitya में भ्रमर गीत काव्य परंपरा का प्रवर्तन किसे, किसने किया? तुलसीदास, विट्ठलनाथ, कबीरदास या सूरदास? इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन डी सूरदास ने। hindi sahitya में भ्रमर गीत काव्य परंपरा का प्रवर्तन सूरदास ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूरसागर में कितने पद और कितने स्कंद हैं? Option A, option B, option C या ऑप्शन डी? इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन सी 4936 पद और 12 स्कंद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूरदास की रचनाओं का सर्वप्रथम संपादन किस नाम से हुआ? रागकल्पद्रुम, सूरसागर, प्रभु या इनमें से कोई नहीं? इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन ए, राग कल्पद्रुम के नाम से। सूरदास की रचनाओं का सर्वप्रथम संपादन राग कल्पद्रुम के नाम से संपादित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कांड को रामचरितमानस का हृदय स्थल कहा जाता है? अयोध्या कांड को, बाल कांड को, सुंदर कांड को या लंका कांड को? इसका जो सही आंसर होगा वह ऑप्शन ए, अयोध्या कांड को। अयोध्या कांड को ही रामचरितमानस का हृदय स्थल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामचरितमानस के सातों कांडों का क्रम समझाइए। Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। इसमें रामचरित का मानस का जो सातों कांडों का जो सही क्रम है वह है बालकांड, इसके बाद अयोध्या कांड, फिर अरण्य कांड, इसके बाद किष्किंधा कांड, किष्किंधा कांड के बाद सुंदरकांड, सुंदरकांड के बाद लंका कांड और उसके बाद उत्तरकांड आता है। इसका, इसके अनुसार ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सही मिलान कीजिए। इन रचनाओं को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित करना है। Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। इसमें वृद्ध विवाह जो रचना है वह भगवती प्रसाद जी की है। भारत विजय जो रचना है वह जीवानंद शर्मा जी की है। नेत्रोन्मीलन जो रचना है वह मिश्र बंधु की है। और उन्नत कहाँ से होगी जो रचना है वह कृष्णानंद जोशी जी की है। इसके अनुसार ऑप्शन डी सही होगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।